हलो फ्रेंट्स आज हम बनाने जा रहे हैं छोटा सब क्रेश ने छूला है इसे बनाने के लिए धागा, सीजर, लाइटर, इंची टेप, मोती, रेंग तीन इंच की एट, पांच इंच की एट, मोती, एक कलर के धागा, दो लच्छी एक एक कलर के, यह देखे पन, यह हमने धागे काटे हैं सोला, एक धागा, दो मीटर का, यह हमारा संटर है, सभी धागों का और एक धागा यह अलग से काटे हैं, यह भी हमारा दो मीटर का है, यह इसका भी सेंटर यहां, यह यहां से सभी धागों से, यह ऐसे फसा दिये, इसको इधर पकड़े रहेंगे, फिर इसको यह देखें, इसमें एक बार नीचे से रखें, फिर एक बार उपर चेंगे, की देखेंगे, फिर इसको इता है, इसमें बार ने हैं, इधर से बना लेंगे, कि यह देखे यह हमारा कम्प्लेट हो गया थे अब यह वाला और इधर का धागा लेके एक स्कॉयर नाट इसके लिए ऐसे यहां थे कि यह थे इधर्ची अबिद्रागे हम यह ही चिपका देंगे कि चार धागे लेंगे यह ऐसी इसमें हम दो स्कॉयर नाट लगाएंगे अब यह बीच वाले धागों में एक मूती डालेंगे फिर एक नाट लगाएंगे अब फिर से हम मेरा अब फिर कि दो लगाएंगे डालेंगे फिर एक मूत्ति फिर दो गांट यह देखिए जैसे एक बनाए इसी तरह हम सभी बना लेंगे इसमें हमारे आठ बनेंगे यह देखिए यह हमारे सभी बन गए यह रिंग लेंगे इसमें यह दागे डाले इनको हम फशाएंगे इसके लिए देखिए एक बार फिर से इधार से यह देखिए इसी तरह हम सभी धागे इस रिंग में फशा लेते हैं अब यहां पर यह दागा फशाएंगे यह यहां पर रेड फशाएंगे फिर यहां ग्रीन फशाएंगे फिर रेड हर में एक फशादेंगे तो हमारे ग्रीन कलर के 8 धागे फसाए रेड कलर के 16 धागे ठीक अब हम इसमें डियाइन बराएंगे इसके लिए ये जैचे बीच के पहले इनमें हम गाट लगाएंगे छिर्फ रेड वालों में ये इसको एन नाट एक लगा दिये ठीक, ये आचे अब हम बीच के देखिए दो धागों में एक मोती डालेंगे ये आचे अब हम देखिए इधर का धागा लेंगे फिर इससे पाइपिंग करना इसको ये आचे ठीक, फिर एक बार और फिर इससे छोण के अंगला लेंगे फिर किये फिर देखिए जिसमें मोती डाला उसका एक धागा फिर उससे भी करें ठीच अब इधर से देखिए रड लेंगे फिर इन दो धागों से पहले करेंगे यह ऐचे अब मोती वाला भी इधर से जो कल लाए थे रट कलर उससे भी कर देंगे एक धागाव लेंगे फिर इससे करेंगे यह देखे इस बार एर आडचे भी करेंगे एक राउंड और इधाच लेके यह आचे करें यह दोनों रट से हो गए जैसे एक फूल बना इसी तरह हम सभी बना लेंगे बस यहां के छोण के यह दो फोल ठेए राउंड आँ करें। यह देखे फ्रंट जैसे हमने यहां तक कल लिया इतने धागे नहीं कि यह बीच में एक रड़ है यह दोनों साइट के धागे बचे हुए ठी अब हम दूसरा रावंड मनाएंगे दूसरे में भी हम बीच के दो धागे लेंगे इसमें मोती डालेंगे यह ऐसे एक धागा लेके यही पहले तिन धागों से पाइपिंग करेंगे फिरे मोती वाले से एक धागे से फिर सेम हम इधार से कि देखिए फिरा डेड़ वाले से फिर इधार चिकल लेंगे करेंगे देखे जैसे एक बन गई इसी तरह हम ए राउंड पूरा कर लेंगे क्योंकि हमारी एक किनारे में आधेड़ी याइन आएगी इसके लिए हम यहां से ऐसे बनाएंगे दोनों साइड हाफ हाफ आएगे इस साइड ठीक अब हम दूसरा भी ध्याग ऐसे करेंगे आधा गaro कर देखे जैसे डी याइन हमने बना दिये दूसरा राउंड भी तीसरा बनेंगे तीसरे में बूरी आएगे फिर ऐसे बनाएंगे इसे हम यहां से पांच इंच तक बनाएंगे पांच इंच जब हो जाएगा तब तक हम यहां ले याइन बना लेते हैム इतना बने आप पहले हम इसको करते हैं यह इसे हम आयसे डियाइन देंगे यह देखिए इसको आयसे तेर्छा कट करेंगे कर दो इन में देखिए ऐसे रखके यह दो धागा इन में एक ऐसे यह इसमें चिपका देंगे इसी तरह हमें सभीम लगा लेंगे आई इसके लिए यह हमारा यह हम चाकोर रिंग लिए हैं इसमें दागे फसाएंगे यह आचे रखेंगे यह एक बार फिर एक बार और और फिर उसे चोन के फिर अंगला लेंगे फिर फसाएंगे इसी तरह हम सभी धागे इस रिंग में फसा लेंगे यह देखें जैसे धागे फसके जो हमारे इधर वाले रिंग में हैं इनमें हम स्क्वार नाट लगाएंगे ऐसी फिर इसे छोन के फिर लेंगे यहां तक लगा लेते हैं यह देखें जैसे एक राउंड हो गए फिर दो इधर छोन के दो इसके दो इसके लेके इसमें लगाएंगे इसमेरे नाट बिशाविए वाल नाट लेके दो बान लगाएंगे रहेंगे हैं कि यह देखें आप फिर तीसरे राउंड में फिर से नाट लेकाएंगे रहे नाट लेके जाएंगे दो बीशाएंगे ले लेंगे हमें इसी तरह बनाना है इसको ऐसे बना के यहां तक ऐसे बनाते हुए ले आएंगे यहां हमारा छू जाएगा तब तक बना लेंगे देखे फ्रंट यह हमने फसा दिया ठी पहले हमने चौकूर फसाई थी तो लियाइन अच्छी नहीं लग रहे तो इसलिए हमने इस धागे में यह देखे यह जो हम बनाए है इसको हम इस रिंग में फसा देंगे धागे यह ऐसे तरह यह दागे हम सभी फसा लेंगे यह देखे यह फंस गया ठी अब धागे हम इसके अंदर से डालेंगे इनको ऐसी है इसी तरह हम दोनों साइट के निकाल लेंगे यह देखे जैसे निकालने के बाद हम इसको ऐसे करके गांट लगा देंगे यह हम सभी में इसे हम लगा देंगे इसको बनाके गांट लगा देंगे इनको अब ऐसे चिपका देंगे सभी धागे यह दोनों साइड ठीक अब इधर देखे यह बीच के हम चार धागे रख लेंगे इनको कट करके यहीं चिपका अब इस वाले को हम यह ऐसे पहले एक स्कुर्ड नाट लगाएंगे यह अब इसमें हम पांच मोती डाल लेंगे यह देखे इस बाकी इधर कर दिये एक करके फिर इस कर नाट लगाएंगे फिर इसी तरह हम पांचों बना लेते हैं देखे जैसे बन गया अब हम इसमें दो गांठे लगा देंगे यह अब यह दोनों धागे यहीं ऐसे कट करके यहीं चिपका देंगे यह देखे फ्रंट्स हमारा क्रश्न जूला कम्प्लेट है